तो कहाँ
स्वागत है। आज आपको ले चलते हैं, घोड़े पर बैठाते हैं सभी को।
पोलो खेल
आप लोगों को बड़ी दिली इच्छा होगी ना घोड़े पे बैठने की। <laughs> अच्छा चलेगा।
ठीक है करते हैं।
तो आप लोग भारी प्रसन्न हो रहे हैं ऐसे कि पंद्रहवें संस्कार की चर्चा चल रही है। अभी पंद्रहवें संस्कार में समय है, है ना, चलेगा। हाँ, उसके बाद फिर जीवन में किसी भी प्रकार के संस्कार के मनुष्य को इच्छा नहीं रहती कि अब कोई और संस्कार हो।
आखिरी सोलवा संस्कार।
वो अंतिम लोग वाह कर ही देते हैं कि चलो ये हम ही कर देते हैं। चलो आज का जो खेल है पोलो खेल है, बड़ा शानदार खेल है। तो इसका संबंध भारत से भी है और इतिहास से भी है, दोनों से है। हाँ, कुतुबुद्दीन ऐबक से संबंधित है, है ना।
जी गिर गए मर गए।
उसके पीछे की भी कहानियां क्या है जैसे समझते हैं अभी। तो पोलो खेल की बात की जाए तो एक सिंपल सा क्वेश्चन पहले बता दो कि पोलो खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होगी?
चार।
चार होगी, ठीक है। हाँ, तो कितने होंगे तो आप बताएंगे इसमें खिलाड़ियों की संख्या होती है चार, ठीक है।
कितने अक्षर है?
अब देखते हैं कि साहब ये खेल क्या है। तो वैसे तो पता है कि ये घोड़े पर बैठ करके खेलने वाला या खेले जाने वाला एक खेल है। किस पे बैठ के? घोड़े पर बैठ के खेलेंगे। अब घोड़े पर बैठ के कैसे खेला जाएगा तो आपको हाथ में एक हॉकी जैसी स्टिक पकड़ा दी जाएगी मजबूत सी, ठीक है। और अब आपको उस गेंद बॉल को क्या करना है, गोल करना है, ठीक है। ये काम रहेगा। तो चार चार खिलाड़ी बढ़िया अपने कॉस्ट्यूम में हेलमेट वगैरह लगा के इस खेल को खेलेंगे। बाई चांस कहीं गिर गुरा गए तो चोट नहीं लगेगी। अब एक बात समझना, इस खेल का संबंध हम लोग कहाँ से जोड़ते हैं तो इतिहास से भी जोड़ते हैं और आपका एक राज्य मणिपुर से भी जोड़ते हैं। तो पूछता है कि बताएं भारत में इस खेल की शुरुआत कहाँ से मानी जाती है, तो हम क्या बताएंगे, मणिपुर से मानी जाती है। कहाँ से? मणिपुर से मानी जाती है। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। <clears throat> अब देखिएगा, जैसे कि बात की जाए, यहां से बात की जाए कि इस खेल को समझते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के समय से। हम लोग इतिहास में पढ़ते हैं कि साहब ऐसा सल्तनतकालीन शासक जो पोलो खेलते, मतलब खेलते खेलते ही मर गया। अब खेलते खेलते ही मर गया या पोलो खेलते मर गया तो वो क्या है, उसका नाम जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक है। लेकिन कुछ इतिहासकार ऐसा भी कहते हैं, क्या कहते हैं कि एक राजा हुआ करते थे अपने भारतीय इतिहास में, उन शासक का या उन राजा के पास में चेतक जैसा एक घोड़ा हुआ करता था। ऐसी एक कहानी ही है, मैंने भी सुनी पड़ी है, आपने भी सुनी पड़ी होगी शायद। हाँ, किंवदंती है, क्या बात है। अब उन राजा का घोड़ा, जैसे आपने देखा होगा ना डाकू खड़क सिंह और बाबा भारती की कहानी पढ़ी हो शायद, है ना, तो वो घोड़े वाली कहानी, वैसा ही कंसेप्ट कुछ कुतुबुद्दीन ऐबक और इनके बीच में है। वो घोड़ा छीन लेता है और राजा की हत्या कर देता है। तो उस घोड़े पर बैठ के बड़े चाव से क्या कर रहा था वो, उनकी गर्दन जो धड़ से अलग कर दी थी भारतीय शासक की, उसको क्या कर रहा था, ऐसे करके जमीन में ढरका रहा था, डुला रहा था। तो घोड़े की जब जैसी नजर उस गर्दन पे या शीश या सिर पे पड़ती है, वो देखता है अरे राजा साहब नीचे क्या कर रहे हैं, तो एकदम से वो आक्रोशित हो जाता है, वो घोड़ा दो पैरों पे खड़ा हो जाता है और घोड़े से गिर के क्या होती है, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है। ऐसी कुछ कहानियां प्रचलित हैं। मतलब ये कहा गया इतिहास में वो क्या खेल रहा था, पोलो नाम का खेल खेल रहा था, जिसके चलते घोड़े से गिर करके उस शासक की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, चलेगा। ये तो कहानी थी, हमको कहानी से विशेष कोई लेना देना नहीं है। हम पहला क्वेश्चन याद रखेंगे, इसका संबंध भारत के किस राज्य से मिलेगा, तो मणिपुर से मिलेगा। <clears throat> लेकिन साहब जब आपसे पूछेगा आधुनिक शुरुआत किसने करवाई, तो क्या आंसर करोगे? अरे एक ही आंसर करते हैं, इंग्लैंड करोगे। तो जब भी किसी भी खेल के मॉडर्न तरीके से शुरुआत करवाएगा, आधुनिक शुरुआत करवाएगा, तो वहां पे आपको ब्रिटिशर्स के पास जाना, इंग्लैंड के पास जाना है, और किसी को हम सोचेंगे भी नहीं, है ना। तो यहाँ पे आंसर अभी हम लोग याद रखेंगे। अब देखें अगली बात, ये कुतुबुद्दीन की बात अपनी यहाँ पे क्लियर होगी। अब देखें इस खेल के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं शब्दावली के रूप में, क्या क्या आते हैं, जैसे <clears throat> मैलेट कहते हैं हड्डी को, बंडर, बंकर या चुक्का, चक्कर जैसे शब्दों का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है। ठीक है, शब्द ही ऐसे हैं, क्या किया जाए। तो आप इनको एक दो को याद रखो, जैसे बंकर, बंडर, ठीक है, चुक्का, चक्कर जैसे शब्दों का यहाँ पे हम लोग प्रयोग करते हैं। अब देखो, हाँ, घोड़े से गिरेंगे तो हड्डियां टूटने की संभावना रहेगी, हाँ, और गिरेंगे तो सबसे पहले हो सकता है चक्कर ही आ जाए, है ना, चलेगा। अब देखो, अब देखते हैं यहाँ पे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है कि हमसे पूछेगा, बताइएगा कि भारत में सबसे पुराने क्लब के रूप में हम पोलो का क्लब, सबसे पुराने क्लब के रूप में कौन सा क्लब याद रखें, तो आप याद रखेंगे सबसे पहले असम में बनाया गया था 1859 में, अठारह में, यानी कि आपके पोलो खेल से रिलेटेड एक क्लब बनाया जाएगा। और कब बनाया गया था, तो 1859, अठारह में बनाया जाएगा। कहां पे, असम में बनाया गया। देखो होता क्या है कि असम राज्य का जो असम रखा गया वो कहीं ना कहीं पहाड़ियों के कारण रखा गया। किसके कारण रखा गया? भारत की एक प्रकृति बहुत शानदार है, मतलब भारत की क्या भाषा की प्रकृति एक बहुत शानदार है कि हम शब्द को समझ जाएं तो सारी बातें समझ सकते हैं। शब्द का थोड़ा सा भाव या अर्थ समझ गए तो आप बहुत सारी बातें समझ सकते हैं। आ और सम, जो चीज सम नहीं है माने समान नहीं है, समतल नहीं है, वो क्या है? असम। तो आप पढ़ते हैं ना, जैसे कई सारी पहाड़ियां वगैरह का क्षेत्र ही है, तो अच्छा आप पहाड़ियों वाले क्षेत्र में क्या खेल खेल रहे हैं? पोलो खेल रहे हैं। वैसे पोलो खेलने के लिए एक समतल काफी बड़ा मैदान होना चाहिए, ऐसा नहीं साहब पहाड़ियों पे चढ़ रहे हैं फिर उतर रहे हैं, अरे डाकू थोड़े ना, डकैती करने थोड़े ना जाना है, ठीक है। तो हम यहां से लेकिन याद रखेंगे असम में 1859 में आपने पहला क्या बनाया, क्लब बनाया, और ये क्लब जो बनाया गया था उसका नाम क्या है? कछार क्लब है। <clears throat> तो क्वेश्चन पूछ सकता है पोलो से रिलेटेड भारत में पहला कौन सा क्लब बनाया गया था, तो आंसर कर दें कछार क्लब बनाया गया था। और जब वर्ष की बात आएगी तो आंसर करेंगे 1859 में बनाया गया था। और कछार क्लब कहां बनाया गया था, तो आंसर कर देंगे असम में बनाया गया।
कहां पे बनाया गया? असम में बनाया गया। तो दो बातें याद रखो, एक तो सबसे पुराना क्लब भारत में कहां पे? असम में बनाया जा रहा है, वर्ष क्या है? 1859 है। अब इसके बाद अगली बात देखते हैं, आगे की बात की जाए तो आप बताएंगे, लेकिन इसके बाद एक ऐसा भी कहा जाता है अंग्रेजों के द्वारा थोड़ा सा आधुनिक तरीके से एक बनाया गया था, आधुनिक तरीके से बनाया गया था, इसको भी हम पुराने क्लब में मान्यता देते हैं। तो आप बताएंगे कि सबसे पुराना, इसके बाद आप कह सकते हैं असम के बाद में, ठीक है, कछार क्लब के बाद में, ठीक है। अब याद रखेंगे कि हमने कलकत्ता में एक पोलो क्लब बनाया, उसका नाम ही रखा कोलकाता पोलो क्लब। क्या नाम रखा? कोलकाता पोलो क्लब नाम रखा, और 1862 में, अठारह में बनाया जाएगा। कब बनाया गया था? अठारह में बनाया जाएगा। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। अब जरा समझना, ये अब देखो पहला मैच जो इंटरनेशनल लेवल पर आयोजित किया जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित किया जाएगा, कब किया जाएगा? अठारह में किया जाएगा। कब किया जाएगा? अठारह में। कौन कौन खेल रहे हैं? आपका यूएसए, अमेरिका और इंग्लैंड के बीच में आयोजित हो रहा है। अब देखो जरा सुनिएगा, सबसे पहले आप 1859 याद रखेंगे, इसके बाद आप 1859 के बाद में याद रखेंगे अठारह और इसके बाद आप याद रखेंगे 1886, 1886। अब क्या है, इसका नाम है कछार क्लब। इसका नाम क्या बताएंगे? इसका नाम बताएंगे कछार क्लब, और इसका नाम बताएंगे कोलकाता क्लब या कोलकाता पोलो क्लब बता सकते हैं, कोलकाता पोलो क्लब बता सकते हैं, ठीक है। कोलकाता बनाया गया था तो नाम रख दिया इसका कोलकाता पोलो क्लब। तो यहाँ पे हम इस बात को यहाँ से याद रखेंगे। अब पूछ रहा है ये क्या है, तो आप बताएंगे ये पहला इंटरनेशनल क्या है, ये पहला इंटरनेशनल क्या है, तो हम बताएंगे ये आपका पहला मैच हो रहा है अमेरिका और किसके साथ में, आपके इंग्लैंड के साथ में। तो ये तीन पॉइंट हमें यहां से याद रखना है, जहां से हमारी एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं बन जाए, एक 1859, 1859, 1862 और 1886, ठीक है। आप याद रखेंगे कछार कोलकाता और आपका ये इंटरनेशनल मैच कछार कोलकाता, कछार बनाया जाएगा कहां पे? असम, ठीक है। इसके पहले हम नॉर्थ ईस्ट में एक और बात याद रखेंगे मणिपुर, <clears throat> एक और बात याद रख लेंगे मणिपुर, जहां से हमें शुरुआत पता चलती है पोलो खेल के बारे में, ठीक है। ये पॉइंट और हम यहां से याद रख लेंगे तो ये है कि शुरुआत की सारी व्यवस्थाएं अपनी क्लियर हो जाएंगी। अगली बात देखें, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, अगला देखें, अगला फैक्ट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, बताइएगा, पूछेगा पोलो को आपने किस वर्ष ओलंपिक में शामिल किया था, तो 1900 में शामिल किया गया था। 1900 में कुछ विशेष, हाँ, महिलाओं को आपने ओलंपिक में शामिल किया था कब? 1900 में। तो हम साथ ही साथ याद रखेंगे कि 1900 का लिखा नहीं है, ठीक है। अब बताओ 1900 का ओलंपिक कहां हो रहा है?
अब मैंने वैसे तो ऐसे याद करवाया था कि 1900 का ओलंपिक में कौन शामिल हो रहा है पहली बार?
फीमेल।
फीमेल। और फीमेल से रिलेटेड कोई यूरोपियन कंट्री फेमस हो,
हाँ पेरिस।
स्वराज सुंदरियों का देश कहते हैं पेरिस, ठीक है, चलेगा।
यस।
तो ये कहाँ पे हो रहा है?
पेरिस।
पेरिस में हो रहा है। चलें आगे, अगली बात देखो। अब देखो ये है आपका मैदान जिसपे आप लोग क्या खेलेंगे? पोलो खेलेंगे, ठीक है।
इस पे आप खड़े हैं सर?
गोल कहाँ है तो?
ये बिना गोल का मैंने बनाया ना ये, ये किसी ने उनने पूरी स्लाइड वगैरह तैयार कर दी, ग्राउंड ही नहीं मिल रहा। मैंने कहा कहाँ गया, मैंने कहा मैं बना देता हूँ। तब ये मेरी कलाकारी है तो समझिएगा। अच्छा, अब इसके हम लंबाई चौड़ाई की बात कर लेते हैं, जहां से हमसे क्वेश्चन पूछेगा। ज्यादातर जो क्वेश्चन बनते हैं लंबाई चौड़ाई को लेकर के बनते हैं। आप गज में याद रखो तो ज्यादा सरल बैठेगा। कैसे कि गज जो है ये 300 गज इसकी लंबाई रहेगी, क्या रहेगी? 300 गज इसकी लंबाई रहेगी और डेढ़ सौ, डेढ़ सौ गज इसकी क्या है?
डेढ़ सौ गज।
चौड़ाई रहेगी। तो हम आसानी से याद रख सकते हैं। अब इसको आप याद रख सकते हैं कि ये गज की बात है तो 300 बाई डेढ़ सौ, ये लेकिन गज की बात है, ठीक है।
डेढ़ सौ।
यदि हम इसको मीटर में देखते हैं तो ये 270 मीटर इसकी क्या रहेगी? लंबाई रहेगी, और आप देखेंगे 180 मीटर के आसपास क्या रहेगी? इसकी चौड़ाई रहेगी। तो हम याद रखेंगे, वैसे तो 270 और 180 याद रखो, ठीक है।
सही है वो याद होता।
तो हम क्या याद रखेंगे? 270 बाई 180 मीटर में इसकी क्या ये लंबाई चौड़ाई है, गज में और मीटर में जैसा भी पूछता है हमसे, हम यहां से याद रखेंगे। अब यहां से एक क्वेश्चन और पूछता है हमसे कि बताइएगा कि गोल पोस्ट के बीच की जो चौड़ाई रहेगी वो क्या रहती है, तो आप बताएंगे 8 गज। अब आप बताओ मीटर में कितना होगा?
सिक्स
लगभग
थोड़ा कम ही
थोड़ा कम रहेगा, कितना कर दे कम?
सेवन।
7। अच्छा, एक गज में कितने फिट हो सकते हैं?
एक गज में तीन फीट से ज़्यादा ही होते हैं, क्योंकि एक, एक गज एक मीटर से बड़ा हो रहा है, तो एक मीटर में तीन फुट होते हैं, तो एक गज में तीन से ज़्यादा ही होंगे।
3 फिट से
तो ये तीन सौ गज का तो प्लॉट होता है जो कि पंद्रह सौ स्क्वायर फीट का होता है अप्रॉक्स।
जैसे तीन तीन सौ में सत्ताईस, तीन तीन सौ का सत्ताईस हो रहा है, दो सत्तर हो रहा है, उस हिसाब से लगे।
लगाओ लगाओ, सी सेट आएगा आपके 40%।
हाँ।
अच्छा फॉरेस्ट,
हाँ, सी सेट की क्लास कब कब स्टार्ट होंगी?
बस बस
अरे क्या याद दिला दिया मैंने भी।
सी
ध्यान में आएगा सर।
<laughs>
देखिए
नहीं, मैं तो वैसे बस बात कर रहा था।
नहीं, तीन सौ का तीस कितने परसेंट होगा? दस परसेंट।
300 का
तीन सौ का तीस दस परसेंट होगा ना?
दस परसेंट उसका कम कर देंगे तो आठ का सेवन पॉइंट टू।
तो ये लगभग सा, साढ़े छः के आसपास जाएगा क्या?
नहीं, सेवन पॉइंट टू।
7.2। हाँ, तो अपन अप्रोक्स की बात कर रहे हैं, 725 या साढ़े छः के आसपास इसको रख लेते हैं, ठीक है। मेरा तो एक अंदाज है कि छः साढ़े छः के आसपास होना चाहिए। तो आपने इसको मीटर में याद रखा, सवा छः या साढ़े छः मीटर के आसपास रहेगा। अब हमें याद क्या रखना है, क्वेश्चन क्या बनेगा, क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा, बताइएगा कि पोलो मैदान के लिए लंबाई और चौड़ाई या इसका आ, मैदान जो रहेगा उसका साइज या आकार क्या रहेगा। तो यदि मीटर की बात करता है तो 270 बाई 180 याद रख लेंगे, और यदि गज की बात करता है तो 300 बाई 150। अच्छा, मैदान जो होगा ज्यादातर सभी मैदान कैसे होते हैं आपके आयताकार होंगे, ठीक है, कैसे होते हैं? आयताकार होंगे, लंबाई चौड़ाई इनकी याद रखेंगे, कैसे होते हैं? आयताकार होते हैं। अब इस मैदान में आप क्या करेंगे, चार चार खिलाड़ी जो रहेंगे अलग अलग टीम की, घोड़े पे बैठ करके अपने अपने गोल करने का काम करेंगे। अब देखो, अब पोलो एक टीम खेल है, पहला क्वेश्चन यही बन जाता है। पोलो कैसा खेल है आपसे पूछेगा, एकल यानी कि सिंगल प्लेयर होता है, डबल प्लेयर होता है या <clears throat> आपका मल्टी प्लेयर होगा। तो हम बता दें एक ये, क्योंकि मल्टी प्लेयर इसलिए क्योंकि टीम वर्क में काम करेंगे, अकेला कोई खिलाड़ी यहाँ पे नहीं खेलेगा, क्योंकि हमें पता है इस खेल में कितने खिलाड़ी होने चाहिए, चार खिलाड़ी होने चाहिए, ये बात हम यहाँ पे जानते हैं। और ये सिंपल सी बात हम जानेंगे कि घोड़े पे बैठ करके खेल रहे हैं और एक दूसरे के खिलाफ खेलेंगे और गोल करना इनका मुख्य उद्देश्य रहेगा। ये सब बातें हमें यहाँ पे पढ़नी नहीं है। लेकिन <clears throat> ये एक बात यहां से याद रखेंगे कि कोई सा भी खेल हो, फेमस करने की जब बात आएगी तो वो ब्रिटिशर्स को क्रेडिट जाएगा, ठीक है, क्योंकि इनके पास उस समय पैसा भी था, इनके पास उस समय शोहरत दौलत सब कुछ थी और समय भी था। जिसके पास पैसा है, दौलत है, शोहरत है, उसके पास समय भी पर्याप्त है, ठीक है। अब देखना, जैसे मैं बताऊं ना कि आपने देखा रईसों की शादियों के बारे में सुना होगा, शादी के बाद वो कहीं दूर देश घूमने गए, अपने यहाँ का आदमी बेचारा रजाई गद्दे टेंट के जग गिलास में बटोरने में लगा है, वो कहीं नहीं जा सकता, क्योंकि उनके पास ना तो पैसा है और पैसा नहीं है तो समय भी नहीं है, सीधी सीधी बात है, है ना। तो अब देखिएगा तो ब्रिटिश काल में याद रखेंगे कि जितने भी खेल अपने यहाँ पे देखेंगे आप 1700 के बाद में या लगभग आप 18वीं सदी से देखते हैं और 19वीं सदी तक इनका, इन्होंने भारत में क्या पूरे विश्व में हर चीज का बड़ा ही आ, अच्छे तरीके से प्रचार प्रसार किया खेलों का। अब देखें यहाँ पे, इसमें एक खिलाड़ी प्लास्टिक की लकड़ी की या प्लास्टिक या लकड़ी की गेंद हो सकती है, उसको क्या कर रहा है, गोल करेगा, ठीक है, और किससे करेगा तो मैंने बताया हॉकी जैसी स्टिक उनको दी जाएगी और घोड़े पर बैठ करके गोल करता है। अच्छा, इसके लिए खिलाड़ी को घुड़सवार होना जरूरी है या नहीं? बेहतर मेरे जैसे व्यक्ति को बैठा दिया जाए, ठीक है, तो तो ऐसा शानदार खेलेगा।
है बहुत जरूरी
अब देखो कि इस खेल को परंपरागत तरीके से क्या कैसे खेलेंगे खुले मैदान में, इसलिए क्योंकि सब जब तक घोड़े रफ्तार में नहीं दौड़ पाएंगे, स्पीड में नहीं दौड़ पाएंगे, तब तक पता चला कि अपना घोड़ा अभी बेचारा नहीं कहते कि पुराने जमाने की जो मोटरसाइकिल हुआ करती थी कि अभी वो पिकअप बनाएंगे तब तेज दौड़ेंगी, और अपना घोड़ा भी चल ही रहा है कि साहब इसको 10-20 मिनट लगते हैं थोड़ा सा रूटीन में आने में, तब तक पता चला सामने वाली टीम ने दो गोल कर दिए, ठीक है, अब आपका पिकअप बनेगा, तब तक उन्होंने लीड बना दी आपके ऊपर। अब देखो <clears throat> हर टीम में जो खिलाड़ियों की संख्या रहेगी वो कितने होते हैं, चार खिलाड़ी होते हैं। सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं यहां से। अब देखो इसकी यदि हम शुरुआत करते हैं इतिहास के बारे में, तो ऐसा कहा जाता है इसकी उत्पत्ति या इस खेल की सबसे पहले जानकारी फारस में मिली थी। अब फारस में हम इसको पोलो नहीं कहते थे, हम इसको पुलू कहते थे। क्या कहते थे? फारस में इसको हम लोग पुलू के नाम से जानते थे। कहाँ है ये लिखा, तो आप बताएंगे फारस में इसको हम किस नाम से जाना करते थे? पुलू के नाम से जाना करते थे, ये बात याद रखेंगे। और वहां पे वहां पे आप बताएंगे कि ये शुरुआत कब मिलता है, 525 ईसा पूर्व। और थोड़ा सा आगे आओ, 776 ईसा पूर्व या बीसी, किससे संबंधित है?
ओलंपिया।
एथेंस ओलंपिक से है, है ना। हम यहाँ पे 525 यदि बीसी की बात करते हैं तो आप यहाँ से बता सकते हैं कि ऐसी जानकारी मिलती है कि आपका पुलु या पोलो खेल फारस में खेला गया था या फारस में खेला जाता था। तो यहाँ से हमने एक बात और याद रखी कि इतना पुराना है कि कितना पुराना है, अभी तो रुको ओलंपिक इससे और पुराना है, ज्यादा पुराना थोड़े ना है। तो आप बताएंगे कि ओलंपिक तो 776 बीसी में कब खेला जाता था, आपके एथेंस यूनान में खेला जाता था, और इस समय के आसपास तो उस पर रोक लगा दी थी, बैन लगा दिया था थियोडेल्पस नाम के राजा के द्वारा, वहां पे ध्यान होगा आपको थोड़ा बहुत, तो उस पर बैन कर दिया गया था इस समय पे। तो अच्छा, कुछ इसको कहां से संबंधित मानते हैं कुछ लोग? मणिपुर से। तो हम तो यही कहेंगे साहब मणिपुर का ही खेल है, फारस फारस हमको तो नहीं पता, हम कहां का मानते हैं, हम तो मणिपुर का मानते हैं, ठीक है चलेगा। लेकिन बाई चांस पूछता है बताओ पुलू किसका, पुलू किस खेल का पुराना नाम है, तो वो चिल्ली चीख चीख के कह रहा है, चिल्ला चिल्ला के कह रहा है भाई साहब भाई साहब लगा दो हमें, है ना, तो अपने आप आंसर बन जाएगा, तो यहां तो दिक्कत नहीं आएगी। अब देखो अगली बात, <clears throat> भारत की बात करें तो भारत में आप बताएंगे कि भारत में यह खेल जो आया था वो 10वीं रेजिमेंट है, एक हुसार रेजिमेंट है। अलग अलग नाम की रेजिमेंट हुआ करते थे अंग्रेजों के शासनकाल में, तो वहां पे एक 10वीं हुसार रेजिमेंट है। तो ऐसा कहा जाता है कि इनके द्वारा इनके द्वारा इंग्लैंड ले जाया गया पूरी की पूरी टीम को, और वहां पे बेहतर तरीके से इनको ट्रेंड करवाया गया। सुनिएगा कि भारत से यह खेल 10वीं हुसार रेजिमेंट के जो ब्रिटिश सैनिक या सोल्जर्स थे वो इनको यहां से सीख साख के कहां पहुंच गए, ब्रिटेन पहुंचे। अब ब्रिटेन में जाकर के खेलेंगे, ऐसा नहीं कि हमने ही हर चीज अंग्रेजों से सीखी है, अरे अंग्रेजों ने भी हमसे बहुत कुछ सीखा है, ऐसी बात नहीं है। वो लोग नहीं बताते तो क्या हो गया, हमें क्या पता नहीं है, ठीक है, हमें सब कुछ पता है। अगली बात देखो, तो आप याद रखेंगे भारत से यह खेल कौन सी रेजिमेंट लेकर के जा रही है, तो आप बताएं ये होशियार थे, देखो होशियार थे इसलिए यहां पे सीख गए, होशियार थे और इसलिए सीख गए, और जाके कहां खेल रहे हैं, ब्रिटेन में खेलेंगे, इंग्लैंड में खेलेंगे। तो अब माना कि कोई डफरो टाइप के लोग होते तो इतना जल्दी नहीं सीख पाते। तो कौन सी रेजिमेंट थी, होशियार रेजिमेंट थी। होशियार रेजिमेंट से याद रखेंगे हुसार रेजिमेंट, ठीक है। अगली बात देखो, इस खेल में आमतौर पर सभी खिलाड़ी हेलमेट पहनते हैं। हाँ स्वाभाविक सी बात है, पहनना भी चाहिए, बाई चांस की बात है भाई, गिर गिरा गए तो घोड़े हैं, है ना, तो कुछ खतरा भी हो सकता है।
पैर वैर
हम बात करते हैं कुछ भारतीय खिलाड़ियों के बारे में। ये नाम हम यहां से याद रखेंगे, पद्मनाभ आपके एग्जाम में शायद पूछ ले, वैसे अभी तो नहीं पूछा गया कुछ एग्जाम में, लेकिन शायद पूछ ले, ठीक है। हालांकि रिसेंटली नहीं, 2017 के आसपास की घटना है, इसलिए हम थोड़ा सा उसको बस दिमाग में रखेंगे और अच्छे से याद भी रह जाएगा, ऐसी बात नहीं कि भूल जाए। तो क्या याद रखना है, देखो ये तो अभी नाम आगे चर्चा करेंगे इनके बारे में। कुछ खिलाड़ियों की बात कर लेते हैं, जैसे ये यहां कैसे आ गए, चलो लेफ्टिनेंट आएंगे आपके, लेफ्टिनेंट कर्नल रवि राठौड़। अब पूछेगा बताओ लेफ्टिनेंट कर्नल रवि राठौड़ का संबंध किस खेल से है, तो आप बताएंगे पोलो से है। अच्छा, मैंने शायद शुरुआत में बताया होगा कि आपका सज्जनों का खेल,
हम्म गोल्फ।
गोल्फ।
रईसों का खेल,
गोल्फ गोल्फ।
रईसों का खेल है गोल्फ।
गोल क्रिकेट।
सज्जनों का, हाँ तो चलेगा।
Gentleman cricket.
अब देखना कि ये जो खेल की हम लोग बात कर रहे हैं, तो पोलो खेल के जो खिलाड़ियों के नाम है, तो आपके रवि सिंह राठौड़ हो गए, अभिमन्यु पाठक हो गए, अंगद कलान हो गए और सिद्धांत शर्मा हो गए और प्रणव कपूर हो गए। इन सबके साथ साथ पद्मनाभ को फिलहाल याद रखेंगे। किसको याद रखेंगे? पद्मनाभ को, क्योंकि ये कौन है? ये एक राजकुमार है, एक शाही या रॉयल फैमिली से संबंध रखते हैं, जयपुर राजघराने के बालक हैं, माने राजकुमार हैं। ठीक है, चलेगा आगे की बात देखो। अब देखें कि आप देखें पिछली बार, देखो पिछली बार ऐसे लिखा है जैसे कल परसों की बात हो,
सर वो प्रणय खरे भी है पोलो वाला।
प्रणय खरे घुड़सवार है, है ना, और वो भी है आपका हाफिज, नहीं ओलंपिक में पढ़ाया है क्या?
हाँ सर वो एक सेलेक्ट हुए थे ना।
अरे
तो उनका नाम
कितना अच्छा नाम था उसका, चलो अभी याद आएगा तब बताएं।
घुड़सवार का
हाँ चलो अभी दिमाग में नहीं है, अच्छा नाम था उसका भी, लड़का है।
लड़का है लड़की?
<laughs>
आपकी मुस्कान।
देखो क्या बात है, ये तो बात सुनिएगा, अब चलो याद आ ही नहीं रहा वो, सुनिएगा कि पिछली बार की बात है, मतलब हम बात कर रहे हैं थोड़ी सी पुरानी जरूर है, 1957 की बात करेंगे, उन्नीस सौ सत्तावन में करेंगे। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये इस समय पोलो का जो विश्व कप या वर्ल्ड कप हुआ था वो भारत के खिलाड़ियों ने जीता था। किसने जीता था? भारतीय खिलाड़ियों ने जीता था। अच्छा ये एक बात तो है कि लगभग अच्छे अच्छे खेलों में ऐसा नहीं कि हम कभी अछूते रहे हों, कभी ना कभी हमारा पासा तो सितारा जरूर चमका होगा, ऐसा हुआ नहीं है कि साहब हमने उसकी मतलब उच्चतम शिखर पे हम कभी पहुंचे ना हो।
कभी ना नीचे।
ठीक है, मतलब ये बात है कि भारतीय खिला-, भारतीय लोगों में दम तो है, बस ये कि ये क्या है कि थोड़े रईस भी हैं, ज्यादा मेहनत नहीं करते, उन्होंने कहा चलो ठीक है क्या करना है। लेकिन जब बात कभी-कभी ऐसा आता है तो हम लोग थोड़ी सी मेहनत कर जाते हैं और बहुत अच्छा कर जाते हैं। चलिएगा देखते हैं। <clears throat> तो 1957 की बात करेंगे, फ्रांस में एक वर्ल्ड कप या पोलो विश्व कप का आयोजन किया जा रहा है। तो 1957 का जो पोलो विश्व कप हो रहा है वो कहां पे होगा? फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। अब फ्रांस में आयोजित किया गया, कप्तान बना करके पहुंचाए गए थे महाराजा सवाई मानसिंह, लेकिन कौन से हैं? सेकंड। तो अब याद रखेंगे, अब तो बात समझ में आ गई ना, जब लिखा है सवाई मानसिंह द्वितीय तो अब अंधा भी बता देगा, बहरा भी बता देगा कि जयपुर के होंगे, है ना। तो अब हमें पता चल गया कि जयपुर राजघराने के एक राजा हैं जिनका नाम है महाराजा सवाई मानसिंह द्वितीय या सेकंड। और अब ये कप्तान बना करके भेजे गए थे फ्रांस के पोलो वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट करने के लिए जा रहे। कहां पे गए थे? तो आप बताएंगे पोलो वर्ल्ड कप में जाएंगे और कहां पे हो रहा है ये, तो आप बताएंगे फ्रांस में हो रहा है। अब देखें वर्तमान वर्ल्ड कप को, क्योंकि ये वर्ल्ड कप हम लोग जीते, बहुत बेहतर प्रदर्शन किया, तो इसका नाम ही रख दिया जयपुर वर्ल्ड कप के नाम से। सोचिएगा, हाँ, तो आप इसको क्या कहते हैं, पोलो जयपुर वर्ल्ड कप या जयपुर वर्ल्ड कप के नाम से इसको जानने लगे, पहचान मिली। तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि साहब राजा महाराजाओं के द्वारा, अच्छा राजा महाराजा पहले ऐसे खेल खेला करते थे, ऐसा नहीं कि साहब लगे दौड़ अंग्रेजों की तरह दौड़ने भागने धूप में ना, आराम से घोड़े पे बैठे, छक, आराम से टहलते रहेंगे, घोड़ा काम करता रहेगा। अब मतलब फिजिकली हार्डवर्क तो है लेकिन उतना ज्यादा नहीं है, हेलमेट वेलमेट लगाएं, सुरक्षित तरीके से खेल रहा है। तो आप याद रखेंगे, पूछेगा बताइएगा कि वर्तमान में पोलो वर्ल्ड कप को किस नाम से जानने लगे हैं, तो आंसर क्या कर देंगे, जयपुर वर्ल्ड कप के नाम से जानते हैं। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। अगली बात पे आओ, 1982 की बात करें, 1957 के बाद में, तो अगला नाम याद रखेंगे भवानी सिंह। क्या नाम है? महाराजा सवाई भवानी सिंह याद रखेंगे। और इनके द्वारा ब्यूनस, ब्यूनस आयर्स में प्रेजेंट किया गया था। ठीक है, ब्यूनस आयर्स कहां की राजधानी है? अर्जेंटीना की। तो ये कहां की राजधानी है? तो हम बताएंगे अर्जेंटीना की राजधानी है, अर्जेंटीना। ठीक है, चलो अगले पॉइंट पे आ जाओ। पद्मनाभ, अभी बात कर रहे थे ना, पीछे बात कर रहे थे कि पद्मनाभ कौन है। 2017 में ये मेरे हिसाब से 18-20 साल के आसपास उम्र थी या 17-18 के आसपास ही उम्र रही होगी। 2017 में जब ये पार्टिसिपेट करने गए थे इस टूर्नामेंट के लिए 17-18 में, 2017 में पार्टिसिपेट किया था। तो ये जयपुर के राजघराने से संबंधित हैं और ये वर्ल्ड कप में, और ये वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट करने वाले दूसरे खिलाड़ी बने हैं। पहले कौन है? महाराज सवाई मानसिंह द्वितीय या सेकंड थे, उनके बाद कौन है? पद्मनाभ। ये एक विशेष टूर्नामेंट या चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं सवाई भवानी सिंह। कहां पे हो रही थी ये? ब्यूनस आयर्स में हो रही थी। तो अब जरा हमें इनके बारे में थोड़ा सा याद रखना है, क्योंकि हाल ही में किसी राजघराने से यदि कोई खिलाड़ी इस खेल में पार्टिसिपेट कर रहा है तो उनका नाम क्या है? पद्मनाभ सिंह याद रखेंगे। कहां से संबंधित हैं? जयपुर राजघराने से संबंधित हैं। अच्छा, उस समय की जो रियासतें हुआ करती थी उनके बाद उनका तो खैर आज भी राजशाही ठाट बाट है। हम तो खैर लोग जीता जागता डेमो देखते ही रहते हैं रोज, क्योंकि हम लोग खुद ऐसे रियासत, रियासतकालीन क्षेत्र में रह रहे हैं, सब पता है आप लोगों को। चलेगा, पद्मनाभ की बात करते हैं तो इनकी जो आरंभिक शिक्षा हुई थी वो अजमेर के मेयो कॉलेज में हुई थी। कहां पे हुई थी? मेयो कॉलेज, ध्यान है ना?
लॉर्ड मेयो।
हाँ, मेयो के द्वारा बनवाया गया था। अच्छा, लॉर्ड मेयो का या मेयो का कुछ विशेष कार्य उस समय का जो बड़ा ही शानदार माना जाता है,
1881 में उन्होंने पहली बार
Census and all census.
हाँ, सेंसस या जनगणना, ठीक है, वो रेगुलर थी या इर्रे,
Irregular, irregular, हाँ, बाद में रेगुलर।
एटी टू
रिपन ने करवाई।
अच्छा 81 में। तो अब देखो, तो हम यहां से याद क्या रख लेंगे कि इनकी शुरुआती जो पढ़ाई लिखाई हो रही है वो कहां पे हो रही है?
हाँ एटी टू।
अजमेर शहर में ही हुई थी, वहीं पढ़े लिखे। अच्छा, ये पुराने जमाने के जो स्कूल है ना, जितने भी, जैसे आपके यहाँ का सिंधिया स्कूल है, तो ये पूरा आपको वही फील देते हैं कि जैसे आपने जैसे वो देखी होगी ना स्टूडेंट ऑफ द ईयर, मतलब ऐसा लगता है काश और एक विस्मयादिबोधक चिन्ह, जरूरी है ना, एक्सक्लेमेटरी कहते हैं इंग्लिश में, क्या कहते हैं, हाँ जो कुछ भी है। तो अब इसको देख के ये चिन्ह सब कुछ बता देता है कि आप क्या कहना चाह रहे हो। हम ये कहना चाह रहे हैं कि हम उसमें कब जाएंगे, अब, अब तो खैर नहीं जाएंगे, है ना, चलेगा, अब तो अगले बार देखेंगे, व्यवस्था लगेगी तो अगली बात देखो, फिर अपन अपना ऐसे स्कूल बनाएंगे खुद का। अब देखो क्या है, अब यहां से पढ़ लिख करके यही थोड़ा ना पढ़ते रहेंगे। अब यहां से पढ़ने के बाद ये कहां पहुंचा दिया, लंदन पहुंचा है, जाओ भाई वहां पढ़ो, वहीं पढ़े लिखे और वहीं इन्होंने पोलो खेल पर ध्यान दिया, यानी कि वहां पे धीरे धीरे करके उन्होंने अपने इस खेल को और निखारा और अपने आप को टैलेंटेड किया, ठीक है, और आगे चल करके वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, जयपुर के रहने वाले हैं, ठीक है। अगली बात देखो, 97 की बात होगी, हमने विजय हासिल कर ली, ठीक है। इसे इस विश्व विजेता टीम के कप्तान महाराजा कौन थे, सवाई मानसिंह द्वितीय थे, ये भी हमें पता चल गया है। ये इस तरह से कुछ ये खेल खेला जाता है, ठीक है। आप देख रहे हो घोड़े पर बैठे हुए आराम से चले जा रहे हैं, ये पोजीशन रहती है, ये इनके हाथ में एक स्टिक रहेगी, ठीक है। अब देखो ये है आपके सामने महाराज या राजकुमार पद्मनाभ, ठीक है, और ये अपने इस यूनिफॉर्म में है, जब ये खेलते हैं तब ये ऐसा दिखता है, ठीक है। अगली बात देखो, तो ये अब आ जाते हैं कहां पे, अरे बाबू भैया पैसे से क्या कुछ नहीं हो सकता है ना, तो सब कलयुग में जो कुछ भी है ना वो सब कुछ अर्थ है, और जिसके पास अर्थ है ना तभी तो कह रहे हैं कि मेहनत एक बार कर जाओ खेल हो जाएगा। हम लोग सोच नहीं सकते क्या लाइफ स्टाइल होती होगी, हम एक पटवारी की नहीं सोच सकते, और तो छोड़ो आप लोग तो अधिकारी बनने जा रहे हैं, है ना, उनके पीछे भी उनके लिए भी साफ करके बात करनी पड़ती है, और आप तो पट, कई वो पटवारी आपके अंडर में काम करने वाले हैं, तो सोचेगा क्या लाइफ स्टाइल, क्या दैनिक जीवन रहेगा, क्या कल्पना रहेगी, सोच नहीं पाएंगे।
पटवारी साहब।
और जब उस समय आनंद ले रहा होगे ना तो सारे दुख दर्द, अच्छा ये जरूर है, मेहनत जरूर है कि अभी तो आंखों के नीचे डार्क सर्कल, पूरी आंखें काली, पूरी देह काली हो जान दो,
कोई जानते बदमाश बनोगे बस
और उसके बाद जो चमक आएगी ना, जो चमक <laughs> ये तो कुछ और ही है।
एक ही अनाज में बहुत माल हो जाओगे अनाज खा खा के खा खा के।
<laughs> हाँ चलेगा, हाँ वही तो। अब देखो हम लोग बात कर लेते हैं तैराकी के बारे में, स्विंग,
सर उसके कोई टूर्नामेंट या कोई और
और कुछ याद ही नहीं रखो, वो शब्दावली दो तीन बता दी थी, और ये एक दो क्लब बता दी जो भारत में पुराने बनाए गए थे, कुछ नहीं याद रखो, पूछता ही नहीं है,
और कुछ नहीं? वगैरह नहीं एचरा
है ना। हाँ अब देखो तैराकी में एक बात बता दो कि हम लोग क्या क्या जानते हैं, हम तो वैसे बहुत सारी बातें जानते हैं तैराकी के बारे में, स्विमिंग के बारे में। तो ये बता दो कि आपके मध्य प्रदेश का कोई ऐसा स्विमर या संबंधित इस खेल से,
Swimmer
सर याद है।
अच्छा चलो ये बता दो विश्व में या वर्ल्ड में जिसने, हाँ इनको गोल्डन शार्क के नाम से जाना जाता है, सबसे ज्यादा ओलंपिक में मेडल जीते हैं माइकल फेल्प्स ने, ठीक है,
Michael Philip
सत्यम जोशी सत्यम जोशी।
हाँ चलो तो उनकी भी बात करेंगे कौन कौन से आपके खिलाड़ी हैं। तो अब हम लोग यहां से पढ़ने की बात कर रहे हैं स्विमिंग के बारे में, तैराकी के बारे में।
English Channel para para English
हाँ सचिन
अब देखिएगा, जैसे बात की जाए कि इसमें जो हम इस स्लाइड पे बाद में आएंगे, पहले आगे चलते हैं, पहले यहां पे देखें कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट पढ़ लेते हैं, सारे पॉइंट लेकर के आओ।
मतलब चैनल वो है।
अब सुनिएगा, सुन लो, अभी सारे चैनल यहीं लगा दूंगा, टेंशन मत लो, है ना। अब देखो कि यदि हम बात करते हैं कि स्विमिंग का कोई एक ऐसा कंपटीशन है या ऐसा कोई तैराक की प्रतियोगिता है जिस प्रतियोगिता में क्या लंबी दूरी का कंपटीशन रखा गया है, तो लंबी दूरी के लंबी दूरी के कंपटीशन के लिए हम क्या याद रखेंगे कि इस की लंबाई क्या होगी स्विमिंग पूल की या जलाशय की, तो आप बताएंगे 50 मीटर की होगी। मतलब मैक्सिमम कितनी डिस्टेंस हो सकती है, 50 मीटर हो सकती है जब अधिकतम की बात करेंगे तब। अब जरा समझना, तो लंबी दूरी की तैराकी में कुल कितने खिलाड़ी भी हो सकते हैं, कुल कितने खिलाड़ी हो सकते हैं, खिलाड़ी नहीं लेन हो सकते हैं, सॉरी लेन, खिलाड़ी नहीं लेन, तो लेन और खिलाड़ी बस एक ही बात। तो आप बताएंगे कि या तो 6 हो सकती हैं, 8 या 10, इससे ज्यादा नहीं होंगे, 6, 8 या 10, ये लेन इस प्रकार से बटी होंगी। तो आप यहां से याद रखेंगे कि इस टाइप से यहाँ पे क्या होंगी, लेन बनी होती है, हमने खूब कई बार देखा होगा। तो यहाँ पे 6, 8 या 10 लेन बनी होंगी। अब अच्छी बात क्या है कि छोटी दूरी के जो तैराकी होंगे तो आधा कर दो, तो यहाँ पे उस स्विमिंग पूल की या जलाशय की जो लंबाई कितनी कर देंगे, 25 मीटर कर देंगे। और अब कितनी लेन में पूरा वो जलाशय या स्विमिंग पूल बटा होगा, तो आप बताएंगे 4, 5 या 8 लेन में टोटल बटा होगा, इससे ज्यादा नहीं हो सकती, 8 लाइन से ज्यादा में वो आपका स्विमिंग पूल बांटा नहीं जा सकता। अच्छा क्वेश्चन बनता है ये वाला, अच्छा क्वेश्चन बनता है कि बताइएगा कि इसका तापमान कितना होता है, तो आप बताएंगे 26 डिग्री सेल्सियस होता है, ये फिक्स है, ये फिक्स रहता है। तो ये क्वेश्चन अच्छा बन सकता है कि स्विमिंग, स्विमिंग पूल का जो टेम्परेचर फिक्स किया जाता है या पानी का तापमान कितना होता है, तो हम बताएंगे ये 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। ये बात आपको याद रखना। तो तीन चार बार सरल सरल से क्वेश्चन है, ये दो तीन पॉइंट याद रखेंगे कि हम लंबी दूरी और ये शॉर्ट और लॉन्ग डिस्टेंस को याद रख लो, 25 और 50, ठीक है। अब लेन की बात करेंगे तो लॉन्ग में 6, 8, 10 हो सकते हैं, और जब शॉर्ट डिस्टेंस की बात करेंगे तो आप बताएंगे 4, 5 या 8 हो सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं होंगे। अब क्या बचा, अब बचा अकेला, अकेला टेम्परेचर। टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 26 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। अब जरा यहाँ पे वापस आते थोड़ा सा पीछे चलते हैं, <clears throat> सुनिएगा, यदि हम लोग यहाँ पे बात करते हैं ये सारी, अच्छा यहाँ की गहराई भी याद रख लेंगे, गहराई कितनी होती है, लगभग 9 मीटर होती है, काफी गहराई है, ठीक है।
मजा आ रहा है।
अब जरा समझिएगा आगे की बात देखो कि इस खेल में जो टर्मोलॉजी है ना, जैसे बटरफ्लाई है, ब्रेस्ट स्ट्रोक है, फ्रंट है, फ्रंट कॉल या फ्री स्टाइल है, मेडली है, ये इस प्रकार की टर्मोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। ओलंपिक में सर्वाधिक व्यक्तिगत यदि किसी ने गोल्ड मेडल जीतने का रिकॉर्ड बनाया है तो अमेरिका के स्विमर हैं, हम सब जानते हैं, माइकल फेल्प्स नाम है इनका, ये बात हम याद रखेंगे, ठीक है। एक साथ 8 गोल्ड मेडल जीते हैं, ठीक है। अब यहां तक कि हमारी ये बात हो गई।
अब चलेगा यहाँ पे कुछ शब्दावली की बात की जाए तो कुछ जो महत्वपूर्ण शब्दावली इनकी बात कर लेते हैं। जैसे बात की जाए बटरफ्लाई स्ट्रोक के बारे में, अब ये क्या है, तो ये क्या है कि जब कोई स्विमर यानी कि तैराकी में तैराक अपने दोनों हाथ पानी की सतह के ऊपर एक साथ आगे पीछे और चलाएगा तो उसको कहते हैं बटरफ्लाई, माने सामान्य तरीके से तैरना, ऐसे भी समझ लो,
ऐसे चल।
सामान्य तरीके से तैरना। अब तैरेंगे तो स्वाभाविक सी बात है आपको हाथ पैर में मूवमेंट करना पड़ेगा कि नहीं। अब मान लो कि मेरे जैसा आदमी जिसको तैरना नहीं आता, पानी में पटक दिया तो गुड़ गुड़ करके या तो ऊपर जाएगा या गति का तीसरा नियम लगेगा, नीचे जाओ और सीधे, ठीक है। तो वैसे तो एक फिजिक्स का नियम यहां नहीं लग रहा, पानी में नहीं लगता, छत से लग सकता है। छत से कोई नीचे गिरेगा और सीधा कहां जाएगा, तो गति का कौन सा नियम हो जाता है, तीसरा नियम ही तो होता है। अरे क्रिया के प्रति
प्रतिक्रिया।
एक्शन रिएक्शन क्या कहते हैं उसको। अगला बा, अगली बात देखो, बैक स्ट्रोक की बात की जाए तो आप बताएंगे इसमें तैराक पीठ के बल लेट करके क्या करेगा, तैरना शुरू करता है, ठीक है, उल्टा तैरेगा, यानी कि फेस ऊपर रहेगा, ऐसे करके नहीं तैरेगा, ऐसे करके आराम से लेट के तैर रहा है बड़े आनंद के साथ में, ठीक है। ये बन गया बैक स्ट्रोक। अगली बात देखो, ब्रेस्ट स्ट्रोक की बात करें तो अपने शरीर व चेस्ट छाती को संतुलित करके दोनों कंधे पानी की सतह के बराबर में रखता है, माने ऐसा नहीं कि थोड़ा सा डूब के नहीं तैरेगा, पानी की सतह को खुद को ऊपर उठाने की कोशिश करता है, मतलब उसका पूरा शरीर पानी में नहीं डूबा रहेगा, इस तरीके से ये तैरेगा, ठीक है। तो अब देखो जैसे आपने पढ़ा है, जैसे फ्री स्टाइल है, रिडे है, रिले है, मेडली है, ब्रेस्ट स्ट्रोक है, यानी कि ज्यादातर स्ट्रोक शब्द का प्रयोग तैराकी में किया जाता है ज्यादातर, है ना। प्लेटफॉर्म है, समर साल्ट है, ट्विस्ट है, ये इस प्रकार के शब्द हम यहां से याद रखेंगे जिनका संबंध किससे, आपके तैराकी से है। ये कुछ नाम हम लोग यहां से याद रखेंगे जो 2020 और 21 के लिए महत्वपूर्ण है। अच्छा, एक क्वेश्चन जीके का ध्यान आ रहा है, पूछ ले, बताओ 2022 बीजिंग ओलंपिक का मैस्कॉट क्या है
बाईस बीजिंग ओलंपिक अभी
अभी का।
अभी? चलो कोई बात नहीं, उसका नाम है डुएन डुएन, तो याद तो था।
ट्वेल्व।
हाँ, उसमें क्या है, दो लोग हैं, एक तो हंसता हुआ पांडा है और दूसरा जलती हुई लालटेन है, ठीक है। तो अब सीधी सी बात है, जब कोई जल रहा होगा तो दूसरा हंस रहा होगा, ठीक है, ऐसे करके याद रख सकते हो। अब देखो इसकी बात कर रहे हैं हम लोग, तो अभी उसकी भी थोड़ा सा बात कर लेंगे एक मिनट में। हाँ, साजन प्रकाश, कितना अच्छा नाम है। अब देखो कि साजन प्रकाश की बात की जाएगी तो ये तीनों कैटेगरी में पार्टिसिपेट करेंगे आपके बटरफ्लाई में, ठीक है, और फ्री स्टाइल में 100 मीटर 200 मीटर दोनों में, है ना। अब पूछेगा ये इनकी चर्चा क्यों है, क्योंकि ये हाल ही में आपके ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किए थे, मतलब जो हो चुके हैं 2020-21 टोक्यो ओलंपिक के लिए इन्होंने क्वालिफाई किया था। क्या नाम है, साजन प्रकाश। पूछ ले, बताएं इनका संबंध किस खेल से है, तो आप बता देंगे कहां से है, तो आप बताएंगे स्विमिंग से है। श्री हरि नटराजन, ये भी बैक स्ट्रोक के लिए सिलेक्ट हुए थे, यानी कि क्वालिफाई किया था कहां पे, आपके ओलंपिक के लिए। एक नाम याद रखेंगे, माना पटेल, ये हो सकता है एग्जाम में पूछा भी जाए।
मीना नहीं है, याद रखना, महिला है माना पटेल। महिलाओं के 100 मीटर बैक स्ट्रोक में इनका सिलेक्शन कैसे हुआ? कॉलेज या यूनिवर्सिटी की तरफ से ये पहुंचती हैं। तो आप बताएंगे गुजरात की रहने वाली हैं माना पटेल, और ये यूनिवर्सिटी कोटे के तहत ओलंपिक के लिए क्वालिफाई इन्होंने किया था, और ऐसा करने वाली ये माना पटेल भारत की पहली महिला स्विमर बनी है या पहली महिला खिलाड़ी बनी है, ये पॉइंट याद रखेंगे। तो क्वेश्चन पूछेगा, बताइएगा कि माना पटेल का संबंध किस खेल से है, तो हम बता देंगे तैराकी से है। और हाल ही में चर्चा में क्यों आई? क्योंकि ये ओलंपिक में क्वालिफाई किए थे, तो क्या आधार रहा, क्या उनके क्वालिफाई करने का क्या आधार रहा, तो बताएंगे यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी कोटे के तहत इनको वहां पे पार्टिसिपेट किया गया या वहां पे पहुंचाया गया था। तो ये तीन नाम अभी हाल ही में चर्चा में थे, मतलब पिछले साल चर्चा में थे, तो उनको आप याद रखेंगे। एक नाम क्या हो गया, प्रकाश, साजन प्रकाश नाम हो गया, श्री नटराज हरि नटराजन हो गए, और आपकी माना पटेल। ये तीन नाम हमने यहां से याद रखे, ठीक है। अगली बात देखो, अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं अपने मध्य प्रदेश के पैरा स्विमर के बारे में, क्योंकि इनको विक्रम अवार्ड भी दिया गया था और अभी 2021 का तेनजिंग नोर्गे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। 20 का या 21 का? 20 का किया गया था, 21 में दिया गया था, 2020 का, ठीक है। तेनजिंग नोर्गे पुरस्कार, आपको पता होगा कि तेनजिंग नोर्गे पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहसिक कार्यों के लिए, किसी भी क्षेत्र में, लगभग 5-6 उनके क्षेत्र हैं, जैसे कोई हवा में, ठीक है, कोई एडवेंचर के माउंटेन क्लाइंबिंग के लिए, ठीक है, कोई पानी के लिए, ठीक है, इस प्रकार से। तो हम यहां से याद रखेंगे विश्व दिव्यांग दिवस पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा इनको सम्मानित किया गया था और मध्य प्रदेश में विक्रम अवार्ड भी मिल चुका है इनको। अगली बात देखो, मध्य प्रदेश का सर्वोच्च खेल अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। दूसरी बात, सत्येंद्र सिंह लोहिया ऑस्ट्रेलिया के सिडनी ओलंपिक, अच्छा अब यहां थोड़ा सा अंतर समझना, ऐसा नहीं सोचना कि ये सिडनी ओलंपिक में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ये एक अलग कंपटीशन का नाम है। क्या नाम है इसका? एन एस डब्ल्यू दो हजार सत्रह, N S W दो हजार सत्रह स्टेट ओपन चैंपियनशिप, ये समझेंगे, नहीं तो शायद दिमाग में इमेज बन जाए अच्छा ओलंपिक में गए हैं ना, ओलंपिक की बात नहीं कर रहे हैं, ओलंपिक स्विमिंग एन एस डब्ल्यू 2017 के स्टेट ओपन चैंपियनशिप में ये पार्टिसिपेट भाग लेंगे और गोल्ड मेडल आपको जितवाएंगे। कहां पे? ऑस्ट्रेलिया में। कहां पे दिलवा रहे हैं तो आप बताएंगे ऑस्ट्रेलिया में इन्होंने यह मेडल आपको 2017 में दिलवाया था, ठीक है। अगली बात देखो, आगे की बात की जाए, सत्येंद्र लोहिया ने मई 2017 में open water sea swimming feat में 33 किलोमीटर, 33 किलोमीटर को पार किया था, है ना, 33 किलोमीटर तैर के। और इनको आप मिलते हैं ना वास्तविकता में यदि देखते हो तो आप मतलब एक हम लोग अंदाज यूट्यूब पे देखना, आप लोग वीडियो सत्येंद्र लोहिया डाल के आपको पता चल जाएगा कि मतलब क्या तैराकी का तरीका है, अलग ही है। और उनकी शरीर को देखना, हम लोग बस क्या एक्सक्यूज में लगे रहते, बहाने बनाने में लगे रहते, अरे पेपर कठिन था, अरे इस बार आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन दे दिए, ठीक है, तो मतलब तमाम बहाने बना सकते हैं, क्योंकि अरे सिलेक्शन हो जाता, आपके तो एक डेढ़ महीने तक तो नंबर ऐसे आते हैं, फेल में भी बुराई नहीं है और पास होंगे नहीं, मतलब ऐसे नंबर बता देते हैं, बीच वाले संतोषजनक वाले नंबर बता दिए सत्तर, ठीक है, सत्तर क्वेश्चन सही हो गए, वन फोर्टी के आसपास आ रहे हैं, तो घर वालों लग रहा है अरे यार एक दो नंबर और क्वेश्चन सही बन जाते, लड़के का सिलेक्शन हो जाता, इतनी मेहनत की बेचारे ने, लेकिन घर वालों को क्या पता पचपन ही सही हुए, घर वालों को थोड़े ना पता है। चलो देखो, अब देखें कि सबसे एक अच्छी बात जो है कि 2018 में इन्होंने इंग्लिश चैनल को पार किया था, ठीक है, 18 अगस्त 2019 को कैटलीना चैनल पार कर रहे हैं। कौन सा? 18 अगस्त 2019 को कैटलीना चैनल पार कर रहे हैं। और उसके बाद देखेंगे कि इनके द्वारा अलग-अलग प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश में 12 रजत 8 कांस्य पदक जीते गए हैं। कैटलीना चैनल पार करने वाले, ये इंपॉर्टेंट है, कैटलीना चैनल पार करने वाले ये पहले एशियाई दिव्यांग स्विमर बने हैं। क्या नाम है? सत्येंद्र सिंह लोहिया, ठीक है, ये बात आप यहां से याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। हमसे पूछता है कि आप बताइएगा कि 2018 में इंग्लिश चैनल, आप याद रखेंगे कैटलीना 2019 में, और उसके बाद याद रखेंगे कैटलीना चैनल पार करने वाले पहले एशियाई दिव्यांग या पैरा स्विमर, या क्या दे देगा, पैरा स्विमर भी दे सकता है, जैसा भी आपके पास ऑप्शन आ जाए तो हम यहां से याद रखेंगे नाम क्या हो जाएगा, सत्येंद्र सिंह लोहिया। अगली बात देखते हैं कि अब इन्हीं के इस कार्य के लिए 2020 का तेनजिंग नार्गे सम्मान से या पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था, ठीक है। जल साहसिक कार्य के लिए राष्ट्रीय साहसिक सम्मान है, लेकिन क्या क्षेत्र रहेगा, जल साहसिक, वाटर एडवेंचर कहते हैं, जल साहसिक कार्य के लिए इनको सम्मानित किया गया था, ये बात भी हम यहां से याद रख लेंगे, ठीक है। अब देखो आगे की बात, अच्छी चीज दिखवाते हैं। ये 2017-18 के आसपास का फोटो, जब ये आपका क्या जीत करके आए थे, क्या जीत करके आए थे, इंग्लिश चैनल जीत करके आए थे।
ग्वालियर की है?
ग्वालियर के ही हैं, रहने वाले भिंड जिले के हैं और ग्वालियर में वर्तमान में रह रहे हैं, है ना। चलेगा, वैसे आप देखोगे ना तो जलवा है। ये उस समय का फोटो है जब स्विमिंग के समय का चलेगा। अब देखो अगली बात, ये इस समय इनको तेनजिंग, इनको जानते हैं?
नहीं।
इनको नहीं जानते ये?
राइटर है राइटर।
अरे ये आपके एमपी हैं, विजय विवेक नारायण सेजवलकर, नारायण सेजवलकर
अब नेता तो होंगे ही फिर।
आपके ग्वालियर से एमपी हैं, ग्वालियर से सांसद हैं, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, है ना। और इनको जानते हो?
नहीं, इनको भी नहीं जानता। इनको
चलो अगली बात देखो, अब देखेंगे यहां से, ये तो बात होगी आपकी स्विमिंग से संबंधित, जो अपने कुछ एग्जाम में पॉइंट आ सकते थे, ठीक है। इसके बाद कल हम लोगों की चर्चा रहेगी कबड्डी के बारे में। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
खेल।